नमस्कार, RS Annapurna kitchen में आपका स्वागत है। आज हम chapati noodles बनाएंगे। ये noodles बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार होता है। आप चाहे तो बासी रोटी से बना सकते हैं या फिर ताज़ी रोटी से भी बना सकते हैं। हमने रात की बची हुई रोटी से ये noodles तैयार किया है। तो देखिए, हमने चार पांच रोटियां ले ली है, रात की बची हुई रोटी है। तो अब हम इसके रोल्स बना करके बारीक बारीक पट्टियाँ काट लेंगे। हमने दो रोटी एक साथ लिया है, इस तरह रोल कर लेते हैं और चाकू की सहायता से इसकी हम बारीक बारीक पट्टियाँ काट लेंगे। तो देखिए, इस तरह हमें पतली पट्टियाँ काट लेनी है। तो इसी तरह सभी रोटियों की हमने पट्टियाँ काट ली है। तो चलिए अब बनाना स्टार्ट करते हैं। कढ़ी में एक बड़ा चम्मच तेल गर्म किया है, उसमें एक छोटा चम्मच बटर डालेंगे। बटर को मेल्ट होने देंगे। जब बटर मेल्ट हो जाए तो उसमें डालेंगे एक चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन, एक चम्मच बारीक कटा अदरक और दो हरी मिर्च बारीक काट के डाल दिया है। इसे हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, बस हल्का सा हमें पकाना है। एक मिनट के लिए हमने इसे पका लिया है। और फिर इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ का लंबा कटा हुआ प्याज। प्याज को भी ज़्यादा नहीं पकाना है, बस हल्का सा सॉफ्ट हो जाए तब हम इसमें डालेंगे शिमला मिर्ची। शिमला मिर्च हमने लंबा लंबा काट लिया है। हमने दो मीडियम साइज़ का शिमला मिर्च लेकर लंबा लंबा काट लिया है। शिमला मिर्ची को भी हमें हल्का सा बस पकाना है, हल्का सॉफ्ट हो जाए तब इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, दो पिंच काला नमक, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं और इसे भी मिक्स कर देते हैं। गैस का फ्लेम हमने इस समय मीडियम रखा है। एक बड़ा साइज़ का टमाटर लंबा लंबा इस तरह काट के डाल देंगे। इसे भी हल्का सा सॉफ्ट होने तक पकाना है। सभी सब्जियों को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, सब्जियों का हल्का सा क्रंच आना चाहिए, इतना ही हमें पकाना है। एक चम्मच सोया सॉस डाल देते हैं, मिक्स कर देंगे। एक मिनट तक हमने इस सब चीज़ों को पका लिया है। अब हम ये रोटियों की जो पट्टियाँ काट के रखी थी इसे डाल देते हैं और मिक्स कर देते हैं। अच्छी तरह मिक्स कर देना है।
और दो मिनट तक हमें इस तरह चलाते हुए इसे हल्की आंच पे ही पकाना है। आराम से ही मिक्स करें, रोटियां टूटनी नहीं चाहिए। तो अब ये बिल्कुल रेडी है। इसमें डाल देते हैं धनिया पत्ती और बारीक कटा हुआ हरा प्याज। प्याज हमने लास्ट में डाला है क्योंकि जो प्याज का क्रंच है वो बहुत अच्छा लगता है noodles में। ये फ्रेशनेस के लिए हमने लास्ट में डाला है। तो इसे मिक्स करके एक मिनट और इस तरह गैस पे चलाते हुए पकाएंगे। अब लास्ट में डाल देते हैं आधा नींबू का रस, इसे भी मिक्स कर देंगे। ये हमारा टेस्टी सा noodles तैयार है। आप इसे ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं, आपके बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार हुआ है। chapati noodles बनकर रेडी है। अगर आपको हमारी recipe अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि नई वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।